Asalamualaikum. अब बारी है सबको Gifts देने की। जैसे कि आप लोग को पता है कि जब कोई हज या उमरा से आता है तो वो वहाँ से तबर्रुक लेकर आता है, जैसे कि वहाँ की टॉफ़ी, ज़मज़म, खजूर। तो अब बारी है उन्हीं सबको पैक करने की। यहाँ रखी है कुछ टोपियाँ, तस्बीह, खजूर, टॉफ़ीज़, अरबी रुमाल और ज़मज़म की बॉटल्स। तो अब बारी है इन सबको पैक करने की। तो packing के लिए हमने ये कैरी बैग यूज़ किया है। ये हमारी फर्म का कैरी बैग है जो कि दो साइजेस में है, कुछ बड़े हैं और कुछ छोटे हैं। तो चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने इसमें क्या-क्या रखा है। ये है टोपियाँ जो कि टेन टोपीज़ का एक बॉक्स आता है। ये हमने मंगवाए थे बहुत सारे पैकेट्स। और उसके बाद ये है खजूर जो कि हमने मदीना से ली थी। ये है दो वैरायटीज़ की खजूर। हमने सोचा है कि क्यों ना लोगों को दो तरह की खजूर दी जाए और ये खजूर बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी भी है। नेक्स्ट है हमारे पास ये टॉफ़ीज़ जिनको हमने ऑलरेडी पैक करके रखा है ज़िपलॉक बैग में। तो हमने टॉफ़ीज़ का साइज़ बड़ा चूज़ किया था। और यहाँ है हमारे पास बहुत सारी ज़मज़म की बॉटल्स। ये 50 बॉटल्स का एक पैक होता है और 100 बॉटल्स का पैक आता है। तो हमने 50 वाले तीन चार मंगाए थे पैकेट्स और इतनी बॉटल इनफ होती है ज़मज़म पैक करने की। और ये इस तरीके से बॉटल पैक होती है। और हमने सबको ज़मज़म प्योर गिफ्ट किए हैं। और अब बारी है पाउचेस की। ये पाउचेस हमने खुद स्टिच किए हैं फॉर स्पेशल पर्सन्स। इन पाउचेस को बनाने के लिए हमने दो मीटर वेलवेट का फैब्रिक लिया है, उसको ट्वेल्व बाई एट इंचज़ में कट करके स्टिच कर लिया है और साइड से ये लेस लगा दी है। तो इन पाउचेस को बनाने में हमें दो घंटे लगे थे ऑलमोस्ट। ये लेस फैब्रिक और ऊपर से ये टाई नोट हमने लोकल मार्केट से ही परचेज़ की थी। और हमारी ये टू मीटर्स में फोर्टी वन पाउचेज़ रेडी हो गए थे। और जिस जिसको हमने ये सब पाउचेज़ गिफ्ट किए हैं, सब लोग बहुत खुश हुए, सबने बहुत तारीफ़ करी, क्योंकि हम लोग की तरफ से एक स्पेशल गिफ्ट था सभी के लिए। हमने सोचा हम जिप लॉक बैग में हम क्या-क्या रखेंगे, इसीलिए हमने ये पाउचेस स्टिच करे और हमारा ज़्यादा सामान इसमें आ गया और सिक्योर भी हो गया। और ये पाउचेज़ इन फ्यूचर भी काम आने वाले हैं सबके। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ कि हमने इसमें क्या-क्या रखा है।
तो सबसे पहले ये है कुछ हदीस, जिनकी दोनों साइड हदीस लिखी हुई है। इसको हमने इस पाउच में डाल के रख दिया। इन पाउचेज़ में इतना स्पेस है कि आप इसमें अपना कोई भी सामान रख सकते हैं और आपका हर सामान इसमें सिक्योर हो जाएगा। और इसके बाद हमने रखी है ये तस्बीह टोपी अलग से जिपलॉक बैग में। एक जिपलॉक बैग में हमने रखी है ये बहुत सारे खजूर और टॉफ़ी। तो इन दोनों जिपलॉक बैग को अब हम रखेंगे अपने पाउचेज़ में। और ये है हमारा ज़मज़म, जिसको हमने अलग सिक्योर करके रखा है। इन केस अगर ज़मज़म लीक हो तो बाकी चीज़ें इस पर इफ़ेक्ट ना करें। तो ये गई पहला जिपलॉक बैग और ये गया दूसरा जिपलॉक बैग। और अब बारी है ज़मज़म को रखने की। तो अलग से स्पेस बना के इसमें ज़मज़म की बॉटल रख दी। अब हमारा सारा सामान इसमें सिक्योर है और ऊपर भी काफ़ी स्पेस बच गया है। अब इसको खींच करके इसको टाई कर देंगे और ये हमारा पाउच रेडी हो गया है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि हमने छोटे वाले कैरी बैग में क्या रखा है। तो छोटे वाले कैरी बैग में हमने रखे हैं ये अरबी रुमाल। अब इसकी अच्छी सी फोल्ड बना के इसको हम कैरी बैग के साइज़ में ट्रांसफ़र कर देंगे। ये गया हमारा रुमाल। और ये खजूर, टॉफ़ी और तस्बीह टोपी। और ये हो गया हमारा फर्स्ट कैरी बैग रेडी, जिसमें हमारी फर्म का प्रमोशन भी हो रहा है और Gifts भी दिए जा रहे हैं। ये देखिए, यह है अरबी रुमाल, जो कि टू रुमाल का एक पैक होता है। सेम कलर का रुमाल एक ही पैकेट में पैक होते हैं। तो ये तो हो गया है हमारा पैक। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि हमने बाकी का प्रोसीजर कैसे तैयार किया है। तो ज़मज़म के पानी को हमने एक वाटर कूलर में ट्रांसफ़र कर लिया है, एक भी बूंद ज़मज़म वेस्ट ना हो।
ताकि हमारा।
तो स्लोली स्लोली यहाँ पे बॉटल पैक हो रही है और यहाँ पे इसको सील्ड किया जा रहा है। ऊपर से अच्छी तरीके से कैप लगा के रख दिया है और ये हो रही है जिपलॉक बैग में टॉफ़ीज़ पैक।
और यहाँ पे ज़मज़म की बॉटल को टॉफ़ीज़ के पैकेट में रखा जा रहा है। ये जितने भी पैकेट्स पैक हो रहे हैं, सभी एक्स्ट्रा में पैक हो रहे हैं ताकि सारा सामान एक जगह साथ रहे और जब जिसकी नीड हो उनको उस वक्त दे दिया जाए। और यहाँ है बहुत सारे खजूर जिनको ज़मज़म और टॉफ़ी वाले पैकेट में पैक किया जा रहा है। अच्छे से सिक्योर करके जिपलॉक बैग को बंद कर दिया गया ताकि कोई भी मटेरियल अब हिले ना इसमें से। ये हमारा मटेरियल रेडी हो गया है इतना। इतना नहीं, एक्चुअली इससे कहीं ज़्यादा रेडी हो गया है। और ये है टोपी का जिपलॉक जिसमें खजूर और पानी, ताकि हमारी टोपी पे कोई भी स्टेन ना आए। सारा काम बहुत ही डेडिकेशन के साथ किया जा रहा है। उसके अलावा यहाँ पे और भी बहुत सारा सामान पैक हो गया है तस्बीह के साथ। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने बड़े कैरी बैग में क्या रखा है। बड़े कैरी बैग में हमने दी है जा नमाज, खजूर, तस्बीह, टोपी, बाकी जो भी सामान हमने सब पैक किया है सब हमने इसमें डाल दिए है अरबी रुमाल के साथ। और जिन जिन को भी हमने ये गिफ्ट दिए हैं सब लोग बहुत खुश हुए अल्हम्दुलिल्लाह। सबने हमें बहुत दुआएं दी है। बस हम दुआओं के ही तलबगार हैं। सभी की दुआओं की वजह से हम गए थे अल्लाह ताला के घर और मैं चाहती हूँ अल्लाह ताला सबको भी अपने घर बुलाए जल्दी से जल्द। काफ़ी लोगों की मशक्क़तों के बाद हमारा गिफ्ट पैक अब रेडी हो गया है।
कैसा लगा आपको मेरा ये packing का प्रोसेस मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। मेरी वीडियो को लाइक करें, share करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।